गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. आज हम डिस्कस करेंगे जीके का क्वेश्चन नंबर 95 एंड क्वेश्चन नंबर 96। दो क्वेश्चन जो वो डिस्कस करेंगे, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री से रिलेटेड है, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। फर्स्ट क्वेश्चन में आज हम डिस्कस करेंगे कि 15 अप्रैल 1948 को जो वो जब वो हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ तो कितनी तहसील थी और आज कितनी तहसील है, वो सब कुछ जो वो डिस्कस करेंगे। कितनी जो वो पंचायतें हैं, कितनी जो वो उप तहसीलें हैं, ठीक है, उस टाइम की भी बात करेंगे और आज की भी बात करेंगे, ठीक है। और कौन जो वो मुख्य आयुक्त बने वो भी बात करेंगे। ग श्रेणी का राज्य कब बना, बिलासपुर कब उसमें जो वो मिलाया गया, ठीक है, केंद्र शासित कब बना, पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला हिमाचल प्रदेश को, वो सब कुछ जो वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात करेंगे how many member of elect, तो लेजिस्लेटिव असेंबली के जो इलेक्शन हुए तो पहले जो यशवंत सिंह परमार जो हमारे हिमाचल के पहले मुख्यमंत्री बने, तो उस टाइम जो वो कितनी सीटें थी, ठीक है, आज तो 68 है, तो उस टाइम की भी बात करेंगे। काफ़ी कुछ वो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक प्रकार से आपका जो वो यहाँ से जो वो एक हिस्ट्री का एक टॉपिक जो वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है, कि हिमाचल प्रदेश का जब गठन हुआ उसके बाद से जो वो आज तक, आज तक तो नहीं, लेकिन जब पूर्ण राज्य का दर्जा मिला तो वहाँ तक जो वो हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे, on fifteenth April 1948 how many tehsil were created in Himachal Pradesh. तो आपको पता है कि 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ, तो हिमाचल डे भी कब मनाया जाता है? 15 अप्रैल को मनाया जाता है। तो 15 अगस्त, ठीक है, ये डेट तो याद है सबको, 15 अगस्त 1947 को जो वो हमारे देश को जो वो इंडिपेंडेंस मिला, हम हमारे देश को जो वो आज़ादी मिली। तो उसके बाद जब वो कई सारे राजाओं को जो वो सॉरी इंडियन यूनियन में जो वो मिलाया गया, तो कई सारे राजा जो वो मना कर रहे थे कि हमें जो वो इंडियन यूनियन में नहीं मिलना है, हमें जो वो स्वतंत्र रहना है, ठीक है, हमारे हमें जो वो एक स्वतंत्र राज्य बनाना है, ठीक है। तो वैसे ही हिमाचल प्रदेश में भी कई सारे आ, कई सारे ऐसे राजा थे, ठीक है, कई सारी ऐसी रियासतें थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है सबसे पहले जो आ, मतलब कि कौन सी रियासत को जो वो हिमाचल में मिलाया गया, क्योंकि इंडियन यूनियन तो हिमाचल प्रदेश में जब वो कौन सी रियासत सबसे पहले बनी, ठीक है, तो सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में मिलाई गई ठियोग रियासत, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप याद रखिए, ठियोग रियासत को जो सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया था। आ, लेकिन अभी आप ध्यान रखेंगे कि अभी जो वो एक अस्थायी सरकार है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, अभी जो वो अस्थायी सरकार है, ठीक है, परमानेंट नहीं है, अस्थायी है, ठीक है। तो अस्थायी सरकार है, तो क्या हुआ था 26 जनवरी 1948 को जो वो Himachal Pradesh state regional council council की जो वो एक मीटिंग हुई, ठीक है, उसमें जो वो एक अस्थायी सरकार बनाई गई। तो इसके जो प्रधान थे वो कई बार पूछा जाता है, तो उसके जो प्रधान थे उस टाइम तो वो थे शिवानंद रमौल, ठीक है, शिवानंद रमौल थे। तो अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के नामकरण की। तो छब्बीस से ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी एट जनवरी 1948 को जब वो एक मीटिंग हुई, ठीक है, एक सम्मेलन हो गया, ठीक है, सोलन के दरबार हॉल में हुआ, ठीक है। तो उसमें जो वो सभी राजाएँ थे, जो भी प्रजामंडल रियासतों के राजाओं का सम्मेलन हुआ एक प्रकार से। तो उस सम्मेलन की अध्यक्षता भी पूछी जाती है, तो एक ही थी बघाट के राजा दुर्गा सिंह ने की थी। तो इसमें जो वो डिसाइड किया कि हिमाचल प्रदेश जो नाम होगा, ठीक है। अगर आपको ऐसे पूछा जाए कि हिमाचल का नाम जो वो हिमाचल किसने रखा, तो याद रखिए दिवाकर दत्त शर्मा ने रखा, दिवाकर दत्त शर्मा, आचार्य दिवाकर दत्त शर्मा, ठीक है, इसको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट बात करते हैं, आ, उसके बाद जो वो सुकेत रियासत, ठीक है, सुकेत रियासत भी जो वो हिमाचल प्रदेश में जो वो मिला लिया गया। कब मिला है इसको? तो इसको जो वो 1948, ठीक है, आ, आ, इसकी जो डेट है वो 15 अप्रैल, मतलब 15 अप्रैल 1948 को ही सुकेत रियासत को जो वो मिलाया गया था। आ, तो इसमें जो वो 26 शिमला हिल स्टेट और 4 पंजाबी रियासतों, कुल जो वो 30 या 31 रियासतों को जो वो मिलाकर जो वो हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया, ठीक है। तो इसमें चार जिले बनाए गए, तो ये चार जिले जो आपको याद रखने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, चंबा, महासू, मंडी और सिरमौर। चंबा, महासू, मंडी एंड सिरमौर, ठीक है, चार ही जिले थे, चंबा, महासू, मंडी एंड सिरमौर, ठीक है। और रियास सॉरी तहसीलें कितनी थी? तहसीलें जब वो कई जगह 24 भी मुझे मिला, लेकिन कई जगह 23 भी मिला। तो इस क्वेश्चन का वैसे आंसर एक बुक में देखा मैंने तो 24 है, ठीक है, 24 तहसील थी और दो जो वो उप तहसीलें थी, उस टाइम की बात हो रही है, ठीक है, उस टाइम की बात हो रही है। तो 24 इसका सही आंसर हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन में यही पूछा था कि कितनी तहसीलें थी, तो 24 is the right option. और उप तहसीलें कितनी थी? दो ही उप तहसीलें थी। और उस टाइम जो वो हिमाचल प्रदेश का एरिया, ठीक है, जो क्षेत्रफल है वो जो वो सिर्फ twenty seven thousand one six nine था, ठीक है, स्क्वायर किलोमीटर। आज जो वो fifty five thousand six hundred seventy three square kilometre है, ठीक है, सेवेंटी थ्री स्क्वायर किलोमीटर। तो एक मुख्य आयुक्त जो वो बनाए गए, तो कौन बनाए गए वहाँ पे, क्योंकि ये जो वो हिमाचल प्रदेश जो भी चीफ कमिश्नर प्रोविंस जो वो बनाया गया था इसको, तो इसके जो मुख्य आयुक्त थे वो जो वो कौन से कौन बने थे, तो ये बने थे एन सी मेहता, ठीक है, एम एन सी मेहता को आप जरूर याद रखें, चीफ कमिश्नर जो वो बने थे, मुख्य मुख्य आयुक्त जो वो बने थे। तो देखिए हिमाचल प्रदेश में जो वो तीन ही मुख्य आयुक्त रहे, तो तीन ही मुख्य आयुक्त रहे हैं तो तीनों को तो आप याद रख सकते हैं, ठीक है। जो सबसे पहले बने थे वो बने थे एन सी मेहता, ठीक है, और दूसरे बने थे पेंड्रल मूल, ठीक है, पेंड्रल मूल जो वो दूसरे बने थे, और तीसरे बने थे और लास्ट बने थे भगवान सहाय। देखिए 1948 से लेकर के 51 तक, फिर तो इलेक्शन हो गए, ठीक है, तो 51 तक, सॉरी हाँ 51 तक, आ, तो लास्ट थे भगवान सहाय, ठीक है, भगवान सहाय जो वो लास्ट चीफ कमिश्नर थे हिमाचल प्रदेश के, आप आखिरी मुख्य आयुक्त थे, ठीक है। उसके बाद जब वो हिमाचल प्रदेश को ग श्रेणी का राज्य बनाया गया 1951 में, तो सी श्रेणी का राज्य जैसे वो बना तो हिमाचल प्रदेश में फिर इलेक्शन हो गए, तो वहाँ पे एक उपराज्यपाल आ गए, ठीक है, लेफ्टिनेंट गवर्नर आ गए, ठीक है। तो कौन थे सबसे पहले, एक मार्च नाइनटीन टू को जो वो मेजर जनरल हिम्मत सिंह, एक क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है, तो मेजर जनरल हिम्मत सिंह को हिमाचल प्रदेश का पहला उपराज्यपाल बनाया गया, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में फिर जो वो ग श्रेणी का राज्य बना और 1952 में, ठीक है, 1952 में जो वो विधानसभा सीटों के लिए इलेक्शन हो गए, ठीक है। तो विधानसभा सीटों के लिए जो इलेक्शन हुए तो उस टाइम कितनी सीटें थी, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में यही पूछा है कि आ, कितनी सीटें थी उस टाइम। अच्छा यहाँ पे 51 है, यहाँ पे शायद 52 हो जाएगा, ठीक है, 52 यहाँ पे करना है। तो फिफ्टी टू, नाइनटीन फिफ्टी टू में जो वो 36 विधानसभा सीटों के लिए चुनाव हुए थे, 36। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 36। आज तो सिक्सटी, सिक्सटी एट है, आज कितने हैं, 68 है। और हमारी जो पंचायतें हैं उस टाइम जो वो कितनी मैंने बताई अभी, जो वो कितनी बताई थी, सॉरी पंचायतें नहीं, पंचायतें नहीं, तहसील, ठीक है, तहसील जो वो 24 बताई, तो उस टाइम जो वो 24 ही तहसील थी। आज जो वो कितनी है, आज की बात करें तो आ, हमारे पास जो वो बारह जो वो आ, पंचायत समिति जो वो 78 है, ठीक है, पंचायत समिति है जो वो 78 है, और जिला परिषद जो वो 12 है, ठीक है, और ग्राम पंचायतें जो वो देखिए 3226, ठीक है। उसके बाद जो वो जो आंकड़ा है वो बना two three two four three, ठीक है। उसके बाद जो वो आ, अभी भी जो वो कुछ पंचायतें जो वो नहीं बन रही है, तो ये, ये भी जो वो चेंज हो चुका है, ठीक है। तो कुछ नई पंचायतें बन रही है, तो मुझे एग्जैक्ट जो वो अभी नहीं पता है। फिलहाल आप ऐसे याद रखिए कि कितनी पंचायतें, ठीक है। तो आ, तो 1952 में जो वो विधानसभा के इलेक्शन हुए, लेजिस्लेटिव असेंबली बनी, तो ट्वेंटी सॉरी थर्टी सिक्स विधानसभा सीटों के लिए तो 24 सीटें जो वो कांग्रेस जीत गई और यशवंत सिंह परमार जो वो 24, ठीक है, 24 मार्च 1952 को जो वो हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बन गए, ठीक है। चार डिस्ट्रिक्ट थे हमारे पहले, ठीक है, कौन कौन से, चंबा, मंडी, महासू और सिरमौर, ठीक है। फिर बिलासपुर जो वो पांचवा मिलाया गया, ठीक है, बिलासपुर का मिलाया गया 1 जुलाई 1954 को मिलाया गया, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। फिर जो उसका एरिया जो वो थोड़ा सा बढ़ गया, एरिया पहले कितना था, एरिया था twenty seven thousand one six nine square kilometre, फिर हो गया twenty eight thousand two hundred thirty seven square kilometre जो वो फिर हो गया, ठीक है। तो फिर 1956 को जो वो उसको केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश जो वो उसको बनाया गया। और बजरंग बहादुर, इनको आप याद रखिए, बजरंग बहादुर जो वो इस केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल बने। अगर आपको पूछे पहले उपराज्यपाल, तो पहले उपराज्यपाल तो हमने पढ़ा अभी मेजर जनरल हिम्मत सिंह, ठीक है। लेकिन जब केंद्र शासित प्रदेश बना तो पहले राज्यपाल जो बने वो बने थे बजरंग बहादुर, ठीक है, इनको आप याद रखिए। तो 1956 से लेकर 1971, डेट याद रखिए, 1951 से लेकर 1971 तक जो वो केंद्र शासित प्रदेश था। लेकिन देखिए अभी जो वो कितने हिमाचल प्रदेश में कितने जिले हो चुके थे, चार थे पहले, फिर जो वो बिलासपुर को मिला है तो पाँच हो गए, ठीक है। उसके बाद वो किन्नौर जो वो छठा जिला बना एक मई को, ठीक है, एक मई 1960 को आप याद रखिए। उसके बाद जब वो कई सारे और भी जिले बने और जब वो ट्वेल्व आज डिस्ट्रिक्ट हमारे देश में, सॉरी देश में नहीं प्रदेश में है। देखिए नाइनटीन, अगर आपको पूछा जाए कि 1956 से लेकर के 1971 तक जो भी राज उपराज्यपाल रहे, ठीक है, कितने उपराज्यपाल रहे तो पाँच रहे। ठीक है, पहले की हमने बात की बजरंग बहादुर। अगर आपको लास्ट पूछा जाए कि लास्ट जो है वो कौन थे, तो ये भी कई बार पूछा जा चुका है कि आखिरी उपराज्यपाल कौन थे, क्योंकि उसके बाद तो हिमाचल प्रदेश जो वो एक पूर्ण राज्य बन गया, तो वहाँ पे फिर जो वो उपराज्यपाल नहीं होंगे, फिर जो वो राज्यपाल हो जाएँगे, वहाँ पे गवर्नर हो, होंगे वहाँ पे। ठीक है, तो लास्ट थे बहादुर सिंह। देखिए बहादुर बहादुर बहुत आ रहा है, ठीक है, पहले जो वो बजरंग बहादुर और लास्ट जो वो बहादुर सिंह। ठीक है, तो यहाँ पे आपने कंफ्यूज नहीं होना है, बहादुर सिंह लास्ट थे और बजरंग बहादुर जो वो पहले थे, और जनरल हिम्मत सिंह जो वो सी श्रेणी के राज्य में पहले उपराज्यपाल थे। ठीक है, तो इसको आप याद रखिए। फिर जो वो छठा जिला जो वो किन्नौर बना, उसके बाद जो वो और जिलों का पुनर्गठन हो गया। देखिए पंजाब का जो पुनर्गठन हुआ, पंजाब का जब पुनर्गठन हुआ एक नवंबर 1966, ये डेट आप याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, एक नवंबर 1966। देखिए एक मई 1960 को तो किन्नौर बना, ठीक है, महासू जिले की चीनी तहसील को जो किन्नौर के नाम से जो Himachal प्रदेश का छठा जिला बनाया गया। लेकिन पंजाब का जो पुनर्गठन हुआ तो विशाल हिमाचल बना, तो यहाँ पर ही 55,673 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया बन चुका था। उसके पुनर्गठन में ही जो वो कांगड़ा, शिमला, कुल्लू, लाहौल स्पीति, नालागढ़, डलहौजी, होशियारपुर से जो वो ऊना बना, ठीक है, कंडाघाट आदि क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में शामिल हुए, कई सारे क्षेत्र। ठीक है, तो यहाँ पर जो वो जिलों की संख्या जो वो छः से बढ़कर दस हो गई थी, छः से बढ़कर दस हो गई थी। अब आप बोलोगे कि जब बारह होगी तब तो एरिया बढ़ जाएगा, ठीक है, लेकिन एरिया इतना ही है। अब जो वो हिमाचल प्रदेश के अंदर ही गठन हुआ, ठीक है, मतलब कि अंदर से ही जो वो राज्य को तोड़कर छोटे राज्य बनाए गए, राज्य नहीं सॉरी जिले बनाए गए। और अगर पूछा जाए कि कौन से दो जिले बने थे फिर, ठीक है, फिर 1972 को 1972 को जिलों का फिर से जो पुनर्गठन हुआ, अभी जो वो दस ही जिले थे, ठीक है, फिर कांगड़ा जिले को जो विभाजित करके ऊना और हमीरपुर जिलों को अब बनाया गया, और टोटल कितने हो गए, बारह हो गए। चंबा, सिरमौर, मंडी, बिलासपुर, किन्नौर, कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति, सिरम, सिरम, सॉरी, शिमला, सोलन, ऊना व हमीरपुर। अगर पूछा जाए सबसे छोटा कौन है एरिया वाइज, तो सबसे छोटा है हमीरपुर। और पूछा जाए जनसंख्या घनत्व कहाँ पे है, हमीरपुर। अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट कहाँ पे है, साक्षरता दर कहाँ पे है, तो हमीरपुर। ठीक है, सबसे बड़ा एरिया वाइज कौन है, तो लाहौल स्पीति है। ठीक है, ऐसे कुछ जो इनको आप याद रखिए। एक और जैसे कि आपसे पूछा जाता है कि हिमाचल प्रदेश जो वो इंडियन यूनियन का कौन सा राज्य बना था, अठारहवां बना था। इंदिरा गांधी ने जो वो रिज मैदान पर जो वो हिमाचल प्रदेश को जो वो देश का अठारहवां पूर्ण राज्य बनाने की घोषणा की थी, रिज मैदान शिमला से। ठीक है, 25 जनवरी 1971, वेरी इंपॉर्टेंट डेट है, 25 जनवरी 1971। ठीक है, 25 जनवरी 1971 को हमारे देश को जो वो full statehood मिला। तो देखिए हमारे जो लास्ट क्वेश्चन था उसका आंसर होएगा 36, 36 जो वो उस टाइम सीटें थी। ठीक है, और कांग्रेस ने कितनी जीती थी, कांग्रेस ने जीती थी 24। ठीक है, उसके बाद जब वो और भी जीती, फिर जो, जो वो कई बार जब वो ये यशवंत सिंह परमार जो वो हमारे मुख्यमंत्री रहे। ठीक है, तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो जो वो कमेंट में लिखें कैसी लगी आपको वीडियो, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। Okay, thank you and have a nice day.